इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Cepodem दो शून्य शून्य एम जी टैबलेट यानी कि Cepodem 200 मिलीग्राम्स टैबलेट कान, नाक, गले, निचले श्वसन पथ, मूत्र पथ, त्वचा और मुलायम ऊतक के जीवाणु संक्रमण का इलाज करने के लिए प्रयुक्त सेफलोस्पोरिन नामक एंटीबायोटिक दवाओं के समूह से संबंधित है। जीवाणु संक्रमण शरीर के अंदर या शरीर पर हानिकारक जीवाणुओं के गुणन के कारण होता है। संक्रामक या हानिकारक बैक्टीरिया आपको बीमार कर सकते हैं और आपके शरीर में तेजी से प्रजनन कर सकते हैं। ये हानिकारक बैक्टीरिया टॉक्सिन्स नामक रसायन उत्पन्न करते हैं जो ऊतक को नुकसान पहुंचा सकते हैं और आपको बीमार कर सकते हैं। Cepodem 200 mg tablet यानी कि Cepodem 200 मिलीग्राम्स टैबलेट वायरस के कारण होने वाले संक्रमण के खिलाफ काम नहीं करता है, जिसमें सर्दी और फ्लू शामिल हैं। Cepodem 200 मिलीग्राम टैबलेट में सेफपोडॉक्सीम प्रोक्सेल शामिल है, जो एक व्यापक स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है जो बैक्टीरिया के ग्राम पॉजिटिव और नकारात्मक दोनों समूहों के खिलाफ प्रभावी है। Cepodem 200 मिलीग्राम टैबलेट बैक्टीरिया को कोशिका आवरण यानी कि सेल वॉल को बनने से रोकता है, जो उनके जीवित रहने के लिए आवश्यक है, जिससे Cepodem 200 मिलीग्राम टैबलेट बैक्टीरिया को मारता है और बैक्टीरिया के संक्रमण को फैलने से रोकने और इलाज करने में मदद करता है। पेट की खराबी से बचने के लिए Cepodem 200 मिलीग्राम टैबलेट को भोजन के साथ लेना चाहिए। Cepodem 200 मिलीग्राम टैबलेट की खुराक आपकी स्थिति और संक्रमण की गंभीरता के आधार पर भिन्न हो सकती है। दवा के पाठ्यक्रम को पूरा करने की सिफारिश की जाती है, भले ही आप बेहतर महसूस करें, क्योंकि यह एक एंटीबायोटिक है और इसे बीच में छोड़ने से गंभीर संक्रमण भी हो सकता है, जो वास्तव में एंटीबायोटिक यानी कि एंटीबायोटिक प्रतिरोध का जवाब देना बंद कर देगा। कुछ मामलों में आप कुछ सामान्य दुष्प्रभावों का अनुभव कर सकते हैं, जैसे कि मतली, उल्टी, दस्त यानी कि पानी या ढीला मल, पेट में दर्द, भूख न लगना, सूजन, त्वचा पर लाल चकत्ते और खुजली। इनमें से अधिकांश दुष्प्रभावों को चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है और समय के साथ धीरे धीरे हल हो जाएंगे। हालांकि आपको सलाह दी जाती है कि यदि आप इन दुष्प्रभावों का लगातार अनुभव करते हैं तो आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए। अपने आप Cepodem 200 मिलीग्राम टैबलेट न लें, क्योंकि स्व दवा से एंटीबायोटिक प्रतिरोध हो सकता है, जिसमें एंटीबायोटिक्स विशिष्ट जीवाणु संक्रमण के विरुद्ध कार्य करने में विफल होते हैं।
अगर आपको आंत, किडनी या लीवर में सूजन की समस्या है तो Cepodem 200 मिलीग्राम टैबलेट लेने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें। Cepodem 200 मिलीग्राम टैबलेट के साथ एंटासिड और एंटी अल्सर दवाएं न लें। दोनों के बीच दो माइनस तीन घंटे का गैप रखें। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो Cepodem 200 मिलीग्राम टैबलेट लेने से बचें जब तक कि डॉक्टर द्वारा निर्धारित न किया गया हो। Cepodem 200 मिलीग्राम टैबलेट के कारण चक्कर आ सकते हैं, इसलिए गाड़ी चलाते समय सतर्क रहें। अप्रिय दुष्प्रभावों को रोकने के लिए शराब के सेवन से बचें। अपने चिकित्सक को उन सभी दवाओं के बारे में सूचित करें जो आप ले रहे हैं और किसी भी अप्रिय दुष्प्रभाव से बचने के लिए अपनी स्वास्थ्य स्थिति के बारे में सूचित करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।